हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes by rajput shani के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो जैसा कि आप जान रहे हैं कि थोड़ी हेल्थ इशू के कारण वीडियो नहीं आ पा रही है, तब से क्विज टाइप में ही क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तो यूनिट एक से हम शास्त्रीय सिद्धांत से संबंधित प्रश्नों को देख रहे हैं। शास्त्रीय सिद्धांत के अंतर्गत हम पढ़ते हैं इमाइल दुर्खीम, मैक्स वेबर और कार्ल मार्क्स को। तो उनसे संबंधित ही कुछ क्वेश्चन हैं, तो आइए देखते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, मैक्स वेबर के अनुसार सत्ता के किस प्रकार का उल्लेख नहीं किया गया है? तो मैक्स वेबर वैधानिक सत्ता की बात करते हैं, तार्किक सत्ता की बात करते हैं, पारंपरिक सत्ता की बात करते हैं और करिश्माई सत्ता की बात करते हैं, जबकि भावनात्मक सत्ता की बात नहीं करते हैं। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, पांचवा हो जाएगा कि भावनात्मक सत्ता की बात मैक्स वेबर नहीं करते हैं। अगला, समाज और धर्म का विस्तृत अध्ययन मैक्स वेबर ने अपने किस पुस्तक में किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा द रिलीजन ऑफ इंडिया में समाज और धर्म का विस्तृत अध्ययन मैक्स वेबर ने किया है। अगला क्वेश्चन है, समाज क्रियाओं से तात्पर्य ऐसी क्रियाओं से है जो दूसरे व्यक्तियों के प्रति की जाती है तथा उनके साथ हम व्यक्तिपरक अर्थ जोड़ते हैं और आदर्श प्रारूप के द्वारा ऐसी क्रियाओं को निर्वचनात्मक व्याख्या की जा सकती है। यह कथन संबंधित है। तो मैक्स वेबर कहते हैं कि सामाजिक क्रियाओं से तात्पर्य ऐसी क्रियाओं से जिसमें दूसरे व्यक्तियों के प्रति की जाने वाली क्रियाओं को जोड़ते हैं जिसका कोई न कोई अर्थ उस व्यक्ति से जुड़ता है और जो आदर्श प्रारूप के द्वारा क्रियाओं का निर्वचनात्मक व्याख्या भी करता है। अगला, काम्टे का उत्तराधिकारी माना जाता है। तो काम्टे का उत्तराधिकारी इमाइल दुर्खीम को माना जाता है। अगला, किसके अनुसार उत्पादन के वर्ग आधारित संबंध आवश्यक रूप से वर्ग संघर्ष को जन्म देती हैं? तो कार्ल मार्क्स के अनुसार उत्पादन के वर्ग आधारित संबंध आवश्यक रूप से वर्ग संघर्ष को जन्म देती हैं। अगला, किसने समाजशास्त्र को सभी विषयों में दो प्रमुख भागों भागों में बांटा है? स्थैतिकी एवं सामाजिक गतिकी। तो अगस्त काम्टे ने समाजशास्त्र के सभी विषयों को सामाजिक स्थैतिकी एवं सामाजिक गतिकी दो भागों में विभाजित किया है। अगला, मैक्स वेबर के विचारों को पारंपरिक रूप से किसका रूप माना जाता है? तो मैक्स वेबर के विचारों को पारंपरिक रूप से नवकांतवादी दर्शन के रूप में देखा जाता है। यह कथन संबंधित है धर्म अफीम की तरह होता है। तो कार्ल मार्क्स ने धर्म को परिभाषित करते हैं कि धर्म अफीम की तरह होता है जो मनुष्य के ऊपर ऐसा अपना रंग चढ़ाता है कि मनुष्य उसके आगे कुछ सोच नहीं पाता है।
किसने सामाजिक विज्ञान में शोध विधियों के साथ साथ वस्तुपरकता और मूल्य तटस्थता जैसे मुद्दों को लेकर एक लंबी बहस की शुरुआत की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मैक्स वेबर। मैक्स वेबर ने सामाजिक विज्ञान में शोध विधियों के साथ साथ वस्तुपरकता और मूल्य तटस्थता जैसे मुद्दों को लेकर एक लंबी बहस की शुरुआत की थी। अगला है, किसके अनुसार सामाजिक तथ्य व्यवहार, अनुभव तथा क्रिया का वह पक्ष है जिसका निरीक्षण वस्तुनिष्ठ रूप से संभव है और जो व्यक्ति को एक विशेष ढंग से व्यवहार करने के लिए बाध्य करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। जैसा कि प्रश्न में सामाजिक तथ्य की बात दुर्खीम करते हैं, उन्होंने कहा कि सामाजिक तथ्य व्यवहार के अनुभव क्रिया का वह पक्ष है जिसका निरीक्षण परीक्षण किया जा सकता है। अगला, आदर्श प्रारूप का मूल्य से कोई संबंध नहीं है, मैक्स वेबर के अनुसार यह कथन है। तो मैक्स वेबर के अनुसार यह कथन सत्य है कि आदर्श प्रारूप का मूल्य से कोई संबंध नहीं होता है। अगला, मैक्स वेबर किस संप्रदाय से संबंधित है? तो मैक्स वेबर ने समाजशास्त्र को विशिष्ट विज्ञान माना है, तो वह स्वरूपात्मक संप्रदाय से संबंधित है, जबकि समन्वय संप्रदाय वाले समाजशास्त्र को समान विज्ञान के रूप में देखते हैं। The rules of sociology method पुस्तक संबंधित है, तो the rules of sociology method Durkheim के से संबंधित है, जो कि उन्होंने अठारह सौ पंचानवे में लिखी है। मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन में कितनी पद्धतियों को बताया? तो मैक्स वेबर ने सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन के लिए दो पद्धतियों की बात की है। मैं सामाजिक तथ्य के विचारों की आलोचना करते हुए, अर्थात किसने <clears throat> करते हुए सामाजिक तत्व को दो विशेषताओं, विशिष्ट समस्याओं के अध्ययन के लिए उपयुक्त है, न कि सभी प्रकार के सामाजिक तत्वों के लिए। संभवतः दुर्खीम सामूहिक बाध्यता एवं सांस्कृतिक निर्धारण, भौतिक व मनोवैज्ञानिक भेद असफल है। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। सरोकिन ने दुर्खीम के सामाजिक तथ्यों के दो विशेषताओं, सामूहिक बाध्यता और बाह्यता की आलोचना करते हुए यह कहा है कि सामाजिक तथ्य की दो विशेषताएं विशिष्ट समस्याओं के लिए अध्ययन में उपयुक्त है, लेकिन सभी तत्वों के लिए अध्ययन में उपयुक्त नहीं है। आफ्टर मार्क्सिज्म पुस्तक संबंधित है, तो रोनाल्ड एरसन से आफ्टर मार्क्सिज्म पुस्तक संबंधित है। अगला है, किसने पशु व्यवहार एवं मानवीय क्रियाओं में अंतर बताते हुए उनके विवेक और विवेक सम्मत बताया है, जो कि विवेक सम्मत की विशेषताओं के अंतर्गत चेतना, चिंतन, अभिप्राय, प्रयोजन एवं अर्थ होता है, जो पशु और मानव व्यवहार के में अंतर करता है। तो मैक्स वेबर बताते हैं कि पशु और मानवीय क्रियाओं में अंतर को हम इस प्रकार संबंधित कर सकते हैं कि मानवीय क्रियाओं में विवेक सम्मत पाया जाता है, जिसके अंतर्गत मानव चेतना, चिंतन, अभिप्राय एवं प्रयोजन आदि का प्रयोग करता है, जो कि पशुओं में नहीं पाया जाता है। <clears throat> अगला, प्रसि-, यह प्रसिद्ध कथन संबंधित है कि मानव समाज एक संयोग मात्र नहीं है, अपितु यह संभावना, संभावनाओं की एक विधा है। Karl Marx, Brown, Max Weber या दुर्खीम। तो दुर्खीम, सॉरी, मैक्स वेबर का मानना है कि मानवीय समाज एक संयोग मात्र नहीं है, अपितु यह संभावनाओं, संभावनाओं की एक विधा के रूप में हम इसे देखते हैं, अर्थात इसका विकास हुआ है। अगला, किसके अनुसार सामाजिक क्रिया चार प्रकार की होती है? पारंपरिक, भावनात्मक, मूल्यांकनात्मक एवं तार्किक क्रिया। तो मैक्स वेबर चार प्रकार की क्रियाओं की बात करते हैं, जिसमें पारंपरिक क्रिया, भावनात्मक क्रिया, मूल्यांकनात्मक क्रिया एवं तार्किक क्रियाओं को शामिल किया जाता है। अगला, समाजशास्त्र का अध्ययन युक्त एवं प्रमुख उद्देश्य सामाजिक प्रभावों का अध्ययन करना है, यह कथन संबंधित है। तो मैक्स वेबर के अनुसार समाजशास्त्र का अध्ययन उपयुक्त एवं प्रमुख उद्देश्य सामाजिक प्रभावों का अध्ययन करना होता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विषय मैक्स वेबर से संबंधित नहीं है? प्रोटेस्ट नैतिकता की अवधारणा, सामाजिक विज्ञानों का दर्शन, सत्ता एवं राजनीतिक विश्लेषण, युक्तिकरण या वर्ग संघर्ष। मार्क्स और मार्क्सवाद का संबंध। तो इसमें मैक्स वेबर वर्ग संघर्ष की बात नहीं करते हैं। बाकी प्रोटेस्टेंट नैतिकता की अवधारणा, सामाजिक विज्ञानों की दर्शन, सत्ता एवं राजनीतिक का विश्लेषण, युक्तिकरण आदि उनके विषय से संबंधित है। किसके दृष्टि में क्रिया एवं अंतःक्रिया के मध्य के आधार पर निर्मित प्रतिमान की व्यवस्था या प्रणाली की व्याख्या की जा सकती है? तो वेबर कहते हैं कि आर्थिक प्रणालियों की व्याख्या करने के लिए क्रिया एवं अंतःक्रिया को आधार बांधकर उनके निर्मित प्रतिमान के माध्यम से व्यवस्था प्रणाली की व्याख्या कर सकते हैं। अगला, किसके अनुसार सभी वर्गों की अर्थव्यवस्था में उत्पादन संबंधों का आधार होती है? तो कार्ल मार्क्स मानते हैं कि सामाजिक वर्गों की अर्थव्यवस्था में उत्पादन संबंधों का आधार होता है। अगला, अपने पद्धति शास्त्र शास्त्र में दुर्खीम ने इस बात पर बल दिया है कि भावना से संबंधित सभी विचारों से दूर रहा जाए, वैयक्तिक को पनपने ना दिया जाए और अध्ययन के उद्देश्यों को पहले से ही सावधानी पूर्वक परिभाषित कर लिया जाए। यह स्वाभाविक तथ्य एवं पक्ष में भेद कर लेना चाहिए। तो यह कथन बोगार्ट्स है। बोगार्ट्स ने कहा है कि दुर्खीम की आलोचना करते हुए कहा है कि, कि किसी पद्धति शास्त्र की विशेषताओं को निम्न प्रकार से समझते हैं कि सही और सटीक परिणाम पाने के लिए इन सब विचारों को पहले से ही कर लेना चाहिए। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा विचार नव मार्क्सवादी विचारक से संबंधित नहीं है? लुकाक्स, होर्खाइमर, हेबरमास, फूको, अल्थ्यूजर। तो नव मार्क्सवाद से फूको के अतिरिक्त सभी नव मार्क्सवाद से संबंधित हैं। अगला, वर्ग संघर्ष का इतिहास चालक या मोटर या है या कथन संबंधित है। तो कार्ल मार्क्स का मानना है कि वर्ग संघर्ष ही इतिहास का चालक एवं मोटर है। उन्होंने कहा कि अब तक के व्याप्त सभी समाज के इतिहास में वर्ग संघर्ष पाया गया है। अगला, एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा मानवीय संबंधों में प्रत्येक क्षेत्र में परिकलन, गणना और नियोजन का प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं। तो तार्किकीकरण या युक्तिकरण को परिभाषित करते हुए मैक्स वेबर कहते हैं कि वह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा मानवीय संबंधों के प्रत्येक क्षेत्र में परिकलन, गणना, नियोजन का प्रयोग किया जा सकता है। यह प्रसिद्ध कथन संबंधित है कि हीगल सिर के बल खड़ा था, मैंने उसे पैरों के बल खड़ा कर दिया। तो कार्ल मार्क्स से यह कथन संबंधित है कि हीगल सर के बल खड़ा था, मैंने उसे पैरों के बल खड़ा कर दिया है। <coughs> सॉरी। अगला है, समाजशास्त्र पर विज्ञान जो सामाजिक क्रिया के विश्लेषणात्मक बोध कराने का प्रयत्न करता है, यह कथन संबंधित है। तो मैक्स वेबर का मानना है कि समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रियाओं का विश्लेषणात्मक बोध कराने का प्रयत्न करता है। अगला, किसने कहा कि सामाजिक तथ्य में कार्य करने, सोचने, अनुभव करने के तरीके सम्मिलित होते हैं जो व्यक्ति के लिए बाहरी होते हैं तथा अपनी दबाव सत्य के माध्यम से, दबाव की शक्ति के माध्यम से, यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया है, व्यक्ति को नियंत्रित करते हैं। तो यह कथन दुर्खीम से संबंधित है। दुर्खीम ने सामाजिक तथ्यों की बाह्यता एवं बाध्यता दो प्रकार की विशेषताओं बताई हैं, जिसके जिसके तहत व्यक्ति पर वह नियंत्रण प्राप्त करता है। अगला, वैयक्तिक विचारों का जब संगठन होता है तो एक नए प्रकार के विचार, सामूहिक विचार का विकास होता है, जिसकी अपनी विशेषता होती है और वास्तव में यह सामूहिक विचार व्यक्ति की परिधि से स्वतंत्र और अपनी सत्ता रखते हैं। यह कथन संबंधित है। तो दुर्खीम का ही मानना है कि वैयक्तिक विचार का जब संगठन होता है तो नए प्रकार के विचार सामूहिक विचार के विकास में परिवर्तित हो जाते हैं। नौकरशाही किस प्रकार की सामाजिक क्रिया है? तो नौकरशाही को तार्किक क्रिया के अंतर्गत रखा गया है, क्योंकि नौकरशाहियों का चयन करने में बौद्धिक प्रक्रियाओं का प्रयोग किया जाता है, जिसे तार्किक क्रिया के अंतर्गत रखा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा दर्शन दृश्य जगत एवं बोधकारी चेतना का अंतर करते हैं? तो नवकांतवादी दर्शन दृश्य जगत और बोधकारी चेतना में अंतर करता है। अगला, श्रम का मूल्य, श्रम का मूल्य सिद्धांत, पूंजी के संग्रह का सिद्धांत एवं पूंजी के आंतरिक द्वंद्व का सिद्धांत संबंधित है। तो कार्ल मार्क्स से इन श्रम के मूल्य का सिद्धांत, पूंजी के संग्रह का सिद्धांत और पूंजी के आंतरिक द्वंद्व का सिद्धांत संबंधित है। इसके अलावा कार्ल मार्क्स वर्ग संघर्ष, अलगाव जैसी अवधारणाओं से भी संबंधित है।
अगला, निम्नलिखित में से सही कथन को छाटिए। आदर्श प्रारूप शुद्ध प्रारूप है, आदर्श प्रारूप औसत प्रारूप है, आदर्श प्रारूप आदर्शात्मक प्रारूप है या आदर्श प्रारूप सामान्य प्रारूप है। तो मैक्स वेबर के अनुसार आदर्श प्रारूप शुद्ध प्रारूप है। अगला, धर्म के समाज शास्त्र का जनक माना जाता है। तो मैक्स वेबर को धर्म के समाजशास्त्र का जनक माना जाता है। अगला, किसके अनुसार समाजशास्त्र में मानवीय व्यवहार के संबंध में प्राकृतिक विज्ञानों से मिलते जुलते सार्वभौमिक नियम खोजे जा सकते हैं? तो मैक्स वेबर के अनुसार समाजशास्त्र में मानवीय व्यवहार के संबंध में प्राकृतिक विज्ञानों से मिलते जुलते सार्वभौमिक नियम खोजे जा सकते हैं। अगला, एंजिल्स ने द्वंद्वात्मक भौतिकवाद को क्या कहा? प्रतिमानवादी नजरिया, साम्राज्यवादी नजरिया, साम्यवादी नजरिया या आदर्शवादी नजरिया? तो एंजिल्स ने द्वंद्वात्मक भौतिकवाद को साम्यवादी नजरिया के अंतर्गत देखा है। अगला, निम्नलिखित में से किसने समाजशास्त्र एक विशिष्ट सामाजिक विज्ञान के रूप में प्रतिष्ठित करने का प्रवर्तक माना जाता है? तो मैक्स वेबर ने समाजशास्त्र को एक विशिष्ट सामाजिक विज्ञान के रूप में देखते हैं और यह स्वरूपात्मक स्वरूपात्मक संप्रदाय से संबंधित है, जो कि समाजशास्त्र को एक विशिष्ट विज्ञान के रूप में देखता है। अगला, किसने लिखा है कि Durkheim एक प्रत्यक्षवादी विचारक थे? उस रूप में यह विश्वास करते थे कि सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन में प्राकृतिक विज्ञानों की पद्धतियों का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो यह बोगार्ट्स का कथन था कि Durkheim एक प्रत्यक्षवादी विचारक थे और उस रूप में यह विश्वास करते हैं कि सामाजिक क्रियाओं के अध्ययन में प्राकृतिक विज्ञान की पद्धतियों का प्रयोग किया जाना चाहिए। तो यह वीडियो यहीं समाप्त करती हैं। तो भाग देख तीन, शास्त्रीय सिद्धांत का भाग तीन जल्द ही आएगा। और क्विज करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वीडियो के लिए आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। धन्यवाद।